यूपी की दो वी आईपी सीटों पर बिजेपी कर सकती है प्रत्याशियों का एलाज सियासि गलियारों में बढ़ी राजनीतिक हल्चर बिजेपी ने बनाया अस्ती सीटों का लग्ज नमस्कार मेरा नाम प्राशितिवारी है और आप देखना शुरू कर चुके हैं आने वाले लोकसभा चुनाओ के लिए राजनीतिक पार्टी ओने अपनी अपनी तयारियां शुरू कर दी है जिसमें से कि गडबंधन इंडिया बिजेपी की जीत की रत की इस यात्रा को रोकने में सफलता पाता है या नहीं कहा जाता है कि दिल्ली की सत्ता देश के सबसे बड़े लोकसभा सीटों वाले राज्यों सत्तर देश से होकर जाता है जो इस सूबे को जीत लेता है उसी का राज राश न हो सकती है ताकि समय रहते हुए अपने पक्ष में महाल बनाया जा सके बतादे उत्तरप्रदेश के दिन दो सीटों पर बिजेपी की नजर है वो कॉंग्रेस नेता सोनिया गांधी की संसदी छेत्र राय बरेली है जबकि दूसरा समाजवादी पार्टी गागर मैन पूली ज नई रड़नी की तयार कर रही है बिजेपी सुप्रों की मुताविक समय रहते ही अगर इन सीटों पर सक्त्याश्यों की धोशना हो जाती है तो उन्हें चुनाव प्रशार करने के लिए समय मिलेगा साथी मीडिया में लाइम लाइट आने से प्रदेश की सियासत पर भी गह संसदी छेत्र बारामती पर भी अपनी नजर बनाई हुए है खबर है कि सीट पर भी बिजेपी जल्दी अपना प्रत्याशी उतार सकती है ताकि सुले को हराया जा सके इस संसदी छेत्र में बिजेपी काफी कमजोर मानी जाती है अपना जनात्धार बढ़ाने के लिए अपने सभी सांसदों को अपने संसरी जाने और लोगों की समस्या का समाधान करने के लिए कहा गया है ताकि सत्ता के प्रतिलोगों में छीट ना हो सके यूपी में कुल अफसी लोग समाध सीटे हैं ऐसे ही वीडियो उसके लिए बने रही है हमाल साथ वीडियो अथी लगी हो तो चैनल को फेस्बूक पर फॉलो करें और यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना ना भूलें